हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का मेरा यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग write the products of the following reactions इस जैसे क्वेश्चंस का आज हम लोग सॉल्यूशंस देखेंगे, ठीक है। uh, तो आज हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्थ से शुरू करेंगे, लेकिन ये शुरू करने से पहले अगर आप लोग क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर थर्ड तक का सॉल्यूशन नहीं देखे हैं तो उसको पहले देख लीजिए, उससे आप लोगों को ये सबको सॉल्व करने में बहुत आप लोगों को हेल्प मिलेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं question number fourth. Question number fourth का फर्स्ट जो है उसमें एक सेकेंडरी अल्कोहल दिया गया है। ये सेकेंडरी अल्कोहल कौन सा है? Cyclohex two ene one ol, ठीक है। इसको जब भी हम लोग पीसीसी के साथ रिएक्शन करवाते हैं, पीसीसी एक्चुअली क्या है? पिरिडिनियम क्लोरोक्रोमेट है, ठीक है। तो पिरिडिनियम क्लोरोक्रोमेट है क्या? ये है, ये इसके साथ क्या होता है? C R double bond O double bond O single bond C L single bond O minus. Actually ये जो है ये तीनों का मिक्सचर है, ठीक है। तीनों का मिक्सचर किसका किसका? पिरिडीन, ये है पिरिडीन, इसके साथ C R O three chromic oxide plus H C L. आया समझ में? ये तीनों का मिक्सचर को क्या बोला जाता है? पिरिडिनियम क्लोरोक्रोमेट। पिरिडिनियम क्लोरोक्रोमेट क्या होता है? Actually actually mild oxidising agent है। ये क्या करता है? प्राइमरी अल्कोहल को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है और सेकेंडरी को कीटोन में कन्वर्ट करता है। तो ये देखो ये क्या है, एक सेकेंडरी अल्कोहल है, तो सेकेंडरी अल्कोहल को ये किसमें कन्वर्ट कर देगा? ये कीटोन में कन्वर्ट कर देगा, है ना। किसमें कन्वर्ट कर देगा? ये कीटोन में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। देखो ये सेकेंडरी अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है। अब हम लोग सेकेंड का आंसर देखते हैं। सेकेंड जो है ये क्या है? डाई बेंजाइल कैडमियम के साथ एसिटाइल क्लोराइड का रिएक्शन है, C six H five C H two whole two C D. Dibenzyl cadmium को अगर हम लोग किसके साथ रिएक्शन करवाते हैं? C H three C O C L के साथ रिएक्शन करवाते हैं। सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा हो गया है, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग करते हैं तो क्या फॉर्मेशन होगा? C H three single bond C double bond O बनेगा, इसके साथ ये वाला ग्रुप जुड़ जाएगा, single bond C H two single bond C six H five बनेगा, प्लस क्या बन जाएगा? C D C L two, ठीक है।
देख लीजिए आप लोग, अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो बताइएगा। थर्ड का सॉल्यूशन देखते हैं। थर्ड में हम लोग देख सकते हैं कि बेंजोइल क्लोराइड है C six H five C O C L. Benzoyl chloride को जब भी हम लोग रोजनमांड रिडक्शन करते हैं, रोजनमांड रिडक्शन के बारे में मैंने डिटेल्स में बोला है नेम रिएक्शन वाला पोर्शन में, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। पैलेडियम प्लस बेरियम सल्फेट के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करवाते हैं तो क्या बन जाता है, बेंजोइल क्लोराइड बन, बेंजोइल क्लोराइड बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब C six H five single bond C H O में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों का प्रोडक्ट होगा और यहाँ पे आप लोगों का प्रोडक्ट ये है और यहाँ पे फर्स्ट में प्रोडक्ट ये है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का शुरू करने से पहले हम एक बात बोलेंगे कि आर सी एन को जब भी हम लोग di isobutyl aluminium hydride plus water के साथ रिएक्शन करवाते हैं, di isobutyl aluminium hydride plus अगर वाटर के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करवाते हैं तो सी एन जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। सी एन किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसीलिए अगर हम लोग इसको लेते हैं C H three single bond C H double bond C H single bond C N, ठीक है। तो ये सी एन को ये किसमें मैंने अभी बोला है किसमें कन्वर्ट कर देता है, ये reagent di isobutyl aluminium hydride and water C N को किसमें कन्वर्ट कर देता है, सी एच ओ में कन्वर्ट कर देता है ना। तो सी एच थ्री बाद बाकी पोर्शन को हम लोग कैसे सेम टू सेम लिख देंगे, ठीक है। सिर्फ सी एन जो है वो किसमें रहेगा, सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, सी एन सी एच ओ में कन्वर्ट होगा। अगर आप लोग इसको सॉल्व अच्छे से समझ गए हैं तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप लोगों का होमवर्क है। इसमें भी मैं एक हिंट्स दे देता हूँ, यहाँ पे हिंट दे देता हूँ, सी एन को आप लोगों को सिर्फ सी एच ओ करना है प्रोडक्ट में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो वाला क्या है, साइक्लोहेक्सानोन है, है ना। तो साइक्लोहेक्सानोन को जब भी हम लोग C H three M G B R के साथ रिएक्शन करते हैं, उसके बाद अगर उसका प्रोटोनेशन करते हैं तो उससे क्या फॉर्मेशन होगा, कॉरस्पॉन्डिंग अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। मतलब H O single bond C H three बन जाएगा, ठीक है, plus M G B R plus O H बनेगा।
ठीक है, M G B R plus O H बनेगा। तो आप लोगों का मेन प्रोडक्ट ये होगा। Question number seventh, question number seven जो है, देखो वहाँ पे साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन होगा, साइक्लोहेक्सानोन है। जब साइक्लोहेक्सानोन को अगर हम लोग एच सी एन के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करते हैं तो इससे क्या फॉर्मेशन होता है, ये जो सी डबल बॉन्ड ओ है यहाँ पे H plus C N minus है, तो सी एन माइनस इस कार्बन को अटैक करता है और ये बॉन्ड ऐसे खुल जाता है, ठीक है। तो पहले दो बॉन्ड था, अब एक बॉन्ड रहेगा, ठीक है। ऐसे अगर अप्रोच करता है तो हम लोग क्या लिखेंगे, सी एन ऐसे इसके साथ बॉन्ड बनाएगा और ये वाला जो डबल बॉन्ड था वो वाला डबल बॉन्ड किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा। ओ माइनस एच प्लस हम लोग कैसे लिखेंगे, ओ एच के रूप में लिख देंगे, ठीक है। साइनोहाइड्रिन बन गया, ठीक है। अब देखिए अगर आप लोग इसको अच्छे से समझ गए हैं तो आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। Question number eight, question number eight जो है इसमें क्या बन जाएगा, बेंजाल्डिहाइड दिया हुआ है, बेंजाल्डिहाइड दिया हुआ है। बेंजाल्डिहाइड को अगर हम लोग N A C N H C N, N A C N उसके साथ सॉरी एच सी एल दिया हुआ है, एन ए सी एन और एच सी एल के साथ रिएक्शन से क्या बनेगा, H C N plus N A C L बनेगा। तो यहाँ पे भी हम लोगों को साइनोहाइड्रिन ही मिलेगा मेन प्रोडक्ट के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे सी एच रहेगा, सी एच के साथ क्या जुड़ा हुआ रहेगा, दो दो, एक ओ एच और एक सी एन, देखो इस जैसा बनेगा, है ना। सी एच के साथ जो सी डबल बॉन्ड ओ है, सी डबल बॉन्ड ओ किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ओ एच और सी एन में कन्वर्ट हो जाता है। समझ गए हो शायद। Question number ninth, question number ninth में क्या दिया गया है, C six H five C O C H three, C six H five C O C H three, ठीक है। दिस इज एसिटोफेनोन, है ना। इसको अगर हम लोग sodium hydroxide along with I two के साथ अगर हम लोग हीट करते हैं, याद रखना बच्चों, कोई भी अगर कंपाउंड ऑर्गेनिक कंपाउंड में C H three C O group है, ठीक है, उसको जब भी हम लोग N A O H along with I two अगर हम लोग हीट करते हैं तो ये क्या देता है, आयोडोफॉर्म टेस्ट देता है, मतलब ये वाला येलो कलर का एक कंपाउंड फॉर्मेशन करता है, येलो कंपाउंड आयोडोफॉर्म बनाता है, ठीक है। इसके साथ साथ हम लोगों को क्या मिल जाएगा, C six H five C double bond O single bond O minus N A plus, ठीक है, आयोडोफॉर्म बनेगा अलॉन्ग विथ सोडियम बेंजोएट बनेगा। तो ये वाला येलो कलर का जो कंपाउंड फॉर्मेशन होता है इससे हम लोग कीटोमिथाइल ग्रुप को डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में जब हम लोग, अ, जो है distinguish between the two compounds करेंगे तो उसमें हम लोगों को इसका एप्लीकेशन करना है। तो अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर लेना। अब हम लोग इसको देखते हैं, नेक्स्ट को देखते हैं, next reaction question number tenth देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ में देखो आ, क्या दिया हुआ है, C H three single bond C H two single bond C H double bond O को अगर हम लोग किसके साथ रिएक्शन कर रहे हैं, hydrazine H two N single bond N H two, B में क्या है, K O H along with glycol मिला के हीट करना। देखो ये जो रिएजेंट है ये कौन सा रिएजेंट है बताओ तो, कौन सा नेम रिएक्शन का रिएजेंट है याद करो। ये वाला जो है वुल्फ किश्नर रिडक्शन रिएक्शन का ये रिएजेंट है, है ना। तो इसीलिए हम लोग क्या जानते हैं वुल्फ किश्नर रिडक्शन में क्या हो जाता है, सी डबल बॉन्ड ओ, मतलब सी डबल बॉन्ड ओ ये जो है ये वाला ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एच टू में कन्वर्ट होता है। किसमें कन्वर्ट होता है, सी एच टू में कन्वर्ट होता है। आया समझ में? मैं फिर से बोल रहा हूँ, सी ओ को किसमें कन्वर्ट कर देता है, सी एच टू में कन्वर्ट करता है, ठीक है। बाद बाकी पोर्शन को हम लोगों को सेम सेम लिख देना है। सी एच सिंगल बॉन्ड जैसा था बिल्कुल वैसा लिखना है, C H T C H two single bond H, बाद बाकी पोर्शन ठीक रख दिए। सी ओ को किसमें कन्वर्ट कर दिया, इसमें कन्वर्ट कर दिया, है ना। तो इसमें इससे क्या फॉर्मेशन होता है, ये वाला एल्केन का फॉर्मेशन होता है। मतलब यहाँ पे कौन सा एल्केन बना है, प्रोपेन का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ देखो आप लोगों के लिए है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। कभी भी सी डबल बॉन्ड ओ को मैं पहले ही बोल चुका हूँ, hydrogen plus K O H ethylene glycol मिलाने से क्या बनता है ये आप लोग जानते हो, मैं पहले ही बोल चुका हूँ। सी ओ को ये बना देना है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखो, हाइड्रोजन का फॉर्मेशन है और first step of this Wolff Kishner reduction reaction भी है। ये क्या है, एसीटोन है। एसीटोन को जब हम लोग हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करते हैं, N H two single bond N H two के साथ रिएक्शन करते हैं तो क्या बन जाता है, हाइड्राजोन बनता है। C H three single bond C single bond C H three double bond N single bond N H two, है ना। ये जो है हाइड्रोजन है ना बच्चों, ये वाटर के साथ मिलके वाटर, ये ओ के साथ मिलके वाटर बना देता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एन एच टू का जो हाइड्रोजन है ना, ये ओ के साथ मिलके क्या बना देता है, वाटर बनाता है, ठीक है, और हाइड्रोजन बन जाता है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखो, ये एक ऐसा एल्डिहाइड है जिसमें कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, है ना। तो C H three single bond C H three single bond C H O, इसमें क्या है देखो, कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, है ना, नो अल्फा हाइड्रोजन। देखो अल्फा कार्बन को देखो, ये वाला क्या है, ये अल्फा कार्बन है ना, तो अल्फा कार्बन के साथ कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए ये क्या दे देगा, ये जो है कैनिजारो रिएक्शन देगा। तो इसीलिए इसको जब भी हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करते हैं तो इससे क्या हो जाता है, इसका ही ऑक्सीडेशन होगा प्लस रिडक्शन भी होगा। तो इससे रिडक्शन से इसका कॉरस्पॉन्डिंग अल्कोहल फॉर्मेशन हो जाएगा, मतलब सी एच ओ जो है वो वाला C H two O H में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा वाला में जो है सी एच ओ का ऑक्सीडेशन होगा और ये कॉरस्पॉन्डिंग कार्बोक्सिलेट आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। Single bond C double O minus N A plus sodium carboxylate में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो एच सी एच ओ है, यहाँ पे भी क्या है, no alpha hydrogen, no alpha hydrogen, तो इसीलिए इसको भी अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड के ओ एच के साथ रिएक्शन करते हैं तो इसका भी क्या होगा, सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन होगा, ठीक है। मतलब क्या फॉर्मेशन होगा, C H three O H methanol formation होगा, प्लस क्या फॉर्मेशन होगा, H C double O minus K plus, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, देखो यहाँ पे C six H five C H three लिया गया है, टोलुइन है। टोलुइन को जब भी हम लोग C six H five C H three, toluene को जब भी हम लोग K M N O four, alkaline K M N O four, alkaline K M N O four, K M N O four along with K O H, इसको क्या बोला जाता है, अल्कलाइन के एम एन ओ फोर बोला जाता है। उसके बाद अगर हम, अगर हम लोग एच टू ओ प्लस के साथ रिएक्शन करते हैं तो कॉरस्पॉन्डिंग कार्बोक्सिलिक एसिड बना देता है। आया समझ में? अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो, ये कौन सा रिएक्शन है, देखो ये एक नेम रिएक्शन के साथ ये वाला रिएजेंट तुम लोगों को सेम जैसा लगेगा। ये क्या है, एच वी जेड है, है ना। एच वी जेड हम लोगों को कैसे मालूम चलेगा, अगर हम लोग रिएजेंट के रूप में क्लोरीन या तो bromine plus red phosphorus use करते हैं, ठीक है, और सेकंड में अगर हम लोग इसको एच टू ओ के साथ रिएक्शन करवाते हैं, ये रिएजेंट किसका रिएजेंट है, हेल वोलर्ड जेलिंस्की रिएक्शन का रिएजेंट है, है ना। तो इसीलिए हम लोगों को क्या बनाना है, यहाँ पे अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। अल्फा हेलो, यहाँ पे अल्फा हेलो की जगह अल्फा क्लोरो बोलेंगे हम लोग, है ना, सी डबल ओ एच बन गया, है ना। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ देखते हैं।
देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में क्या दिया हुआ है, ये भी एक तरह का एच वी जेड रिएक्शन है, है ना। इसमें जो है क्या दिया हुआ है, C H three C H C H three C double H, ये अल्फा हाइड्रोजन है, ये अल्फा हाइड्रोजन को हटा के आप लोगों को बी आर डालना है, ठीक है। तो ये आप लोगों का ऐसे होमवर्क रहेगा, आप लोग इसको सॉल्व कर लेना, अगर प्रॉब्लम फेस करते हो तो बता देना। अभी हम लोगों को क्या देखना है, एटीन्थ नंबर देखना है। तो एटीन नंबर में क्या दिया हुआ है, देखो बेंजोइक एसिड को एन ए ओ एच के साथ अगर हम लोग रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाएगा, सोडियम बेंजोएट बनेगा प्लस वाटर बनेगा, है ना। तो ये क्या है, बेंजोइक एसिड है, C double O H. Benzoic acid को अगर हम लोग किसके साथ रिएक्शन करते हैं, N A O H sodium hydroxide के साथ रिएक्शन करवाते हैं, तो इससे क्या बन जाएगा, सोडियम बेंजोएट बन जाएगा, ठीक है। C double O N A क्या बोला जाता है, सोडियम बेंजोएट, शायद दिख रहा है आप लोगों को अच्छे से। प्लस क्या बन जाएगा, वाटर। देखो C double O N A, C double O N A plus water बनेगा, ठीक है। अभी हम लोग नाइनटीन्थ नंबर देखते हैं, वन मिनट बच्चों, ये है आप लोगों का नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तो नाइनटीन नंबर क्वेश्चन में देखो यहाँ पे डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन है। जब भी हम लोग क्या करते हैं, सोडियम बेंजोएट को C double O N A, इसको क्या बोला जाएगा, हम लोग क्या बोलेंगे हम लोग इसको, सोडियम बेंजोएट, ठीक है। सोडियम बेंजोएट को जब भी हम लोग एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाएंगे in presence of calcium oxide, ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, सोडा लाइम बोला जाता है, N A O H plus C A O, soda plus quick lime, ठीक है। तो इससे क्या फॉर्मेशन हो जाएगा इसका, बेंजीन में फॉर्मेशन, बेंजीन बन जाएगा, प्लस क्या बनेगा, N A two C O three बनेगा, प्लस क्या बनेगा, N A two C O three बनेगा। इसको कौन सा रिएक्शन बोला जाता है, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। ये भी हम पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं ऑलरेडी, ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। देखो बच्चों ये जो दिया हुआ है एज ए होमवर्क तुम लोगों को सॉल्व करना है। क्यों सॉल्व करना है, क्योंकि ये वाला रिएक्शन इसके साथ सिमिलर है, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन, ठीक, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो सी डबल ओ एच है, ठीक है, ये बेंजोइक एसिड है। बेंजोइक एसिड को जब भी हम लोग bromine along with F E B R three के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे ब्रोमिनेशन होगा और यहाँ पे सी डबल ओ एच जो है ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप है, तो इसीलिए बी आर कहाँ पे जाएगा, मेटा पोजीशन पे जाएगा, है ना। तो मेटाब्रोमो बेंजोइक एसिड जो है ऐसे प्रोडक्ट आप लोगों को मिलेगा, मेटाब्रोमो बेंजोइक एसिड।
आया समझ में? मेटाब्रोमो बेंजोइक एसिड जो है वो आप लोगों को प्रोडक्ट के रूप में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों का आज का पूरा है, तो आप लोग इस ये सबको सॉल्व कर लेना अच्छे से, आप लोग प्रैक्टिस भी कर लेना जो मैंने करवाया है, ये सारे बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बच्चों प्लीज़ ये वीडियो को जितना हो सकता है शेयर कीजिए, क्योंकि ये बनाने का, ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसका बेनिफिट मिल सके, ठीक है। ओके then, thank you बच्चों।